Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी और यमी सी केक की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और इसे बनाना भी बहुत आसान होता है। इसे हम सूजी से बनाने वाले हैं तो ये काफ़ी हेल्दी भी होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये सूजी की केक की रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इसे बनाना शुरू करते हैं। मिक्सिंग बाउल में आधा कप दही डाल लेंगे। इस दही को हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे, जिससे कि इसका टेक्सचर जो है वो काफ़ी क्रीमी सा हो जाए। ये आप देख सकते हैं काफ़ी स्मूथ सा टेक्सचर हो चुका है इसका। और अब हम इसमें वन फोर्थ कप ऑयल डालेंगे। ऑयल आप इसमें कोई भी जिसमें स्मेल ना हो वही डालें। आधा कप मैंने इसमें पाउडर शुगर डाल लिया है। चीनी को मैंने मिक्सर में पीस करके डाल लिया है। इसमें आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं जिसमें कि ज़्यादा स्मेल ना हो। मस्टर्ड ऑयल आप इसमें ना डालें। और इन सबको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी स्मूथ हो चुका है। तो अब हम इसमें सूजी डालेंगे। मैंने एक कप सूजी डाली है इसमें। मैंने इसमें बारीक वाली सूजी का यूज़ किया है और चम्मच की हेल्प से इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये थोड़ा ड्राई होने लगा है। तो हम इसमें दूध डाल लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे, जितना लगेगा उतना ही हम इसमें डालेंगे और इसे हम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। तो बिल्कुल इसे बहुत तेज़ी से हमें नहीं मिक्स करना है। अधिकतर केक जो है वो मैदे से बनती है, पर हमने यहाँ पे सूजी की केक बनाई है जो कि बहुत ही हेल्दी भी होती है और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत ही अच्छी लगने वाली है और ख़ासकर बच्चे भी इसे बहुत पसंद करने वाले हैं। तो इसमें हमने थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल दिया है। ये आप देख सकते हैं हम इसे मिलाते जा रहे हैं। तो इसी तरह से हम मिलाते हुए इसका अच्छा से घोल बना करके तैयार करेंगे। और ये इस तरह से हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएंगे और इसे हम मिलाते जा रहे हैं। और यह हमारा जो घोल है वो बन करके तैयार हो चुका है। इसमें हमने आधा छोटा चम्मच वनीला एसेंस डाल लिया है। इससे जो केक का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आने वाला है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें इलायची का पाउडर डाल सकते हैं। और इन सबको हमने मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे ढक देंगे और ढक करके इसे पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने रखेंगे, जिससे कि सूजी जो है वो थोड़ी फूल जाएगी। तब तक हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, उसमें हमने एक कप नमक डाल लिया है। ये खाने वाला ही नमक है, इसे मैंने बार बार यूज़ किया है, इसीलिए इसका कलर जो है वो चेंज हो चुका है। इसमें मैंने एक वायर स्टैंड डाल लिया है। अब हम इसे ढक करके गर्म होने के लिए रखेंगे। आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट के बाद सूजी जो है वो काफ़ी फूल चुकी है और जो दूध है वो भी थोड़ा सूख चुका है। तो इसमें हम थोड़ा सा और दूध डाल लेंगे। तो पूरा मैंने यहाँ पे आधा कप दूध का यूज़ किया है और इस सबको हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं।
तो ये आप देख सकते हैं हमारा जो बैटर है वो बन करके तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें बेकिंग सोडा डाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून बेकिंग सोडा डाल दिया, यानी खाने वाला सोडा। अब इसमें मैंने आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर डाल लिया है और इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ये हमारा बैटर जो है वो तैयार हो चुका है। तो मैंने एक केक टिन को ग्रीस कर लिया था ऑयल से और इसमें मैंने बटर पेपर भी लगा लिया है, जिससे कि केक जो है वो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और मैंने यहाँ पे कुछ टूटी फ्रूटी डाल दिया है। अब हम इसमें केक का बैटर डाल लेते हैं। अब इसे हम थोड़ा टैप कर लेते हैं, यानी कि इसे इस तरह से आप देख सकते हैं हल्का सा हम टैप कर रहे हैं, जिससे कि जो एक्स्ट्रा एयर इसमें अगर हो वो निकल जाए। तो इसमें मैंने थोड़े कुछ टूटी फ्रूटी डाल दिया, जिससे कि ये देखने में भी अच्छे लगे। और अब हम इसे कुकर में रख लेते हैं। तो बिल्कुल सावधानी से रखें, क्योंकि कुकर जो है अभी बहुत ज़्यादा गर्म है। और इसे हम स्टार्टिंग के 10 मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और उसके बाद 30 मिनट्स हम इसे लो मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे, यानी कि हमने इसे 40 मिनट्स तक पका लेना है। तो अब हम इसे ढक लेते हैं। तो मैंने कुकर का जो सीटी होता है उसे निकाल लिया है और इसे हमने बंद कर लिया है। तो सीटी आप ज़रूर निकाल लें। तो अब 40 मिनट्स के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो केक है वो अच्छी तरह से बन के तैयार हो चुका है। तो इसे हमने चेक करने के लिए एक टूथपिक डाल लिया है और ये टूथपिक जो है वो बिल्कुल क्लीन निकली है, यानी कि केक जो है वो बन करके तैयार हो चुका है। तो बड़ी सावधानी से हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये बहुत ही गर्म होता है, तो बहुत ही सावधानी से निकालें। तो अब हम इस केक को डीमोल्ड कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक नाइफ़ लिया है और इससे साइड्स जो है उसके हम निकाल लेते हैं पहले। ये नाइफ़ से आप देख सकते हैं इस तरह से। और अब हम एक प्लेट लेंगे और इस प्लेट में हम केक को रख लेते हैं। और ये आप देख सकते हैं ये बहुत ही आसानी से निकल चुका है, क्योंकि हमने इसमें बटर पेपर का यूज़ किया था। और ये इस तरह से हम बटर पेपर को भी निकाल लेते हैं। और ये हमारी जो केक है वो बन करके तैयार हो चुकी है। तो अब हम एक दूसरी प्लेट लेंगे और इसे हम पलट लेते हैं और ये हमारी केक तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी सी केक बन करके तैयार हुई है। तो इसे मैं आपको काट करके दिखाती हूँ।
तो ये Cake recipe आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये केक कैसी बनी है। तो ये केक जो है बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही स्पंजी बनी है, ये आप देख सकते हैं। ये देखने में भी बहुत ही डिलीशियस लग रही है। ये बिल्कुल सॉफ्ट सी केक बन करके तैयार हुई है। तो आप भी बनाइए इस केक की रेसिपी को और कमेंट करके बताइए कि ये कैसी बनी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये सूजी की केक की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.